लाइफ में बहुत बड़े रिस्क भी आ जाते हैं। कभी इस बात को अज्यूम ही नहीं कर पाता कि मैं बुढ़ा होऊंगा। हमारे दादाजी की इनकम सौ रुपए थी, तो आपकी मनी की वैल्यू कैसे मल्टीप्लाई हो जाएगी? इन्वेस्ट करने के सिस्टम को समझते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Mettas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और फ्रेंड्स, आज एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर हम बात करने वाले हैं, financial mistakes. हमारी लाइफ में कई बार ना ऐसी financial mistakes हो जाती हैं जिसकी वजह से हम अपनी लाइफ को सिक्योर नहीं कर पाते हैं। और ध्यान रखिएगा, अगर आप 20 साल की उम्र पर हैं, 30 साल की उम्र पर हैं, 40 पे हैं या 50 पे हैं, हर उम्र पर आपके काम करने का तरीका अलग होता है, आपकी बॉडी की एनर्जी अलग होती है, आपके एक्सपीरियंस का लेवल अलग होता है, जिसकी वजह से आपकी अर्निंग भी डिफरेंट डिफरेंट होती है। और कई बार लाइफ में बहुत बड़े रिस्क भी आ जाते हैं। लेकिन अगर आप सही तरीके से financial planning करते हैं तो आप कभी भी रिस्क में नहीं आएंगे, अपनी लाइफ को सिक्योर्ड एंड सेफ बनाए रखेंगे। लेकिन प्रॉब्लम हम लोगों के साथ क्या है कि जैसे जैसे हम अच्छी इनकम कमाने लगते हैं ना, हमारा लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस तो बूस्ट होता है, लेकिन हम फ्यूचर को लेकर भी सिक्योर मानना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से भविष्य में होने वाले लॉस को हम आइडेंटिफाई नहीं कर पाते हैं। इसीलिए ज़रूरत है financial mistakes को जानने की। यदि आपकी उम्र 20 वर्ष की है ना, तो क्या financial mistakes हम करते हैं इस पर स्टडी करने की। तो बात करते हैं, अगर आप 20 वर्ष की उम्र पर हैं तो कौन-कौन सी दो मेजर फाइनेंशियल मिस्टेक करते हैं, क्योंकि हमें भविष्य का पता ही नहीं होता और कच्ची उम्र में ना हमें ये भी अंदाज़ा नहीं होता कि भविष्य में क्या हमारे साथ हो सकता है। तो नंबर वन जो मिस्टेक हम करते हैं, नो प्लानिंग फॉर रिटायरमेंट। एक युवा व्यक्ति ना कभी इस बात को अज्यूम ही नहीं कर पाता कि मैं बुढ़ा होऊंगा, मैं बड़ा हो जाऊंगा, मेरी उम्र सीनियर सिटीजन के इक्विवेलेंट हो जाएगी। और रिटायरमेंट की बात तो सोचते ही नहीं है, क्योंकि 20 वर्ष से ही सोचते हैं कि अभी तो 30-40 साल पड़े हैं सब चीज़ों को करने के लिए, और अगर 20 साल की उम्र पर मैं इतना पैसा कमा रहा हूँ तो आगे तो मेरी अर्निंग बढ़ने ही वाली है। एक वेल कॉन्फिडेंट हमारे माइंड में हमेशा बना रहता है। इसके अलावा अवॉइडिंग इन्वेस्टमेंट, हमें लगता है कि जो भी पैसा हमने कमाया है ना, इस पैसे से भरपूर इंजॉय हम करें, हम पिकनिक ट्रिप्स पर जाएं, हम अच्छे अच्छे गैजेट्स खरीदें, गाड़ियां खरीदें और अपने सभी सपनों को साकार करें। ये सबसे बड़ी मेजर और ब्लंडर मिस्टेक होती है at the age of 20। उस पर हमें क्या करना चाहिए ये समझना बहुत महत्वपूर्ण है। Long term investment goal, friends ध्यान रखिएगा, अगर आप 20 वर्ष की उम्र पर सही तरीके से इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं तो आप उस व्यक्ति की इन्वेस्टमेंट को बीट कर सकते हैं जो 40 वर्ष की उम्र पर इन्वेस्ट करना शुरू कर रहा है। अगर आपने कंपाउंड इंटरेस्ट की पावर को नहीं समझा है ना, तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि आप 20 वर्ष की उम्र पर जब इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं और एक व्यक्ति 40 वर्ष की उम्र पर इन्वेस्ट करना शुरू करता है, तो एक निश्चित समय पर जाने के बाद, ज़्यादा निवेश करने के बाद भी उस 40 वर्ष की उम्र के व्यक्ति की जो फाइनल कैपिटल होती है ना, जो बनेगी, वो 20 वर्ष के व्यक्ति की जो कम इन्वेस्टमेंट कर रहा है उसके लगभग बराबर होती है। इसके लिए मैंने बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो दिया उसको आप जरूर देखिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलने वाला है। दूसरा, start investing in stock market. Friends, आपकी जितनी भी इनकम है, मैं इस बात पर प्रश्न नहीं रख रहा हूं कि आपकी इनकम कितनी है। हो सकता है आपकी इनकम 12,000 15,000 हो, आपकी इनकम तीस चालीस हज़ार रुपये हो, आपकी इनकम एक डेढ़ लाख रुपये हो, आपको सिर्फ सिर्फ एक फार्मूला अपनाना है और वो फार्मूला कहता है अपनी इनकम का टेन परसेंट आप इन्वेस्ट करें, अगर संभव हो तो ट्वेंटी परसेंट करें। अगर आप दस से बीस परसेंट इन्वेस्ट करते हैं और इन्वेस्ट करने के सिस्टम को समझते हैं तो आप दो प्लानिंग कर सकते हैं। एक तो आपके रिटायरमेंट गोल को ध्यान रखिएगा, आज जो मनी की वैल्यू है ना वो आज से चालीस साल बाद वही रहने वाली नहीं है। आपको अगर ध्यान हो तो आपके जो बड़े उम्र के आपके परिवार में लोग हैं वो कहते हैं कि हमारे दादाजी की इनकम सौ रुपये थी, मतलब आज के समय पर हम देखें तो वो इनकम लगभग पचास हज़ार के बराबर है। इसका मतलब मनी की वैल्यू हमेशा डिक्लाइन हो रही है, घट रही है, इसीलिए ज़रूरत है लॉन्ग टर्म प्लानिंग करने की। इसके अलावा know the power of compound interest. Friends, चक्रवर्ती ब्याज जो है ना वो दुनिया का आठवां अजूबा है, इसीलिए ज़रूरत है आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करने की। और कंपाउंड इंटरेस्ट का बेनिफिट ही लॉन्ग टर्म में होता है। जब आप लॉन्ग टर्म में अच्छे से इन्वेस्ट करते हैं तो कई बार शेयर की वैल्यू भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आपको ध्यान हो तो बहुत सारे ऐसे शेयर्स हैं जिनकी कुछ साल पहले बहुत नॉमिनल वैल्यू थी और आज वो हज़ारों की वैल्यू को पार कर चुकी हैं। जैसे H D F C, M R F, ये दो ऐसे एग्जाम्पल हैं कि एक समय पर इनकी वैल्यू सौ दो सौ रुपये थी और आज इनकी वैल्यू हज़ारों रुपये में है। तो आपकी मनी की वैल्यू कैसे मल्टीप्लाई हो जाएगी वो आपको नहीं पता, इसीलिए आप स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करें और अपने पैसे को अपने फ्यूचर गोल के लिए ज़रूर इन्वेस्ट करें और इन्वेस्ट करने के सिस्टम को बेहतर तरीके से समझें, तभी आप अपनी लाइफ को सिक्योर कर पाएंगे। यही बात उन लोगों पर लागू होती है जो 30 वर्ष की उम्र के आंकड़े के अंतर्गत आते हैं। इनसे दो बड़ी जो मेजर मिस्टेक क्या होती है, अनऑर्गेनाइज सेविंग। ये लोग सेविंग करना तो शुरू कर देते हैं पर वो ऑर्गेनाइज नहीं होती है। बताऊंगा अभी कैसे अनऑर्गेनाइज सेविंग की बात कर रहे हैं। और improper financial planning, financial planning करते हैं पर वो प्रॉपर नहीं होती। और बाइंग अ फ्लैशी प्रोडक्ट्स, ये तीन मेजर मिस्टेक होती हैं तीस वर्ष से लेकर चालीस वर्ष की उम्र के बीच में। और उनमें सबसे पहली जो मिस्टेक क्या है, अनऑर्गेनाइज सेविंग। वो थोड़े से पैसे आए निवेश कर दिए, फिर कई महीनों तक कोई इन्वेस्टमेंट नहीं की, फिर कभी कोई अच्छी मोटी इनकम एक साथ आई उसमें से कुछ पैसा इन्वेस्ट कर दिया, या कई बार अच्छी इनकम आने के बाद कुछ दूसरी चीज़ें खरीदना शुरू कर दिया। वो कभी भी रेगुलर और सिस्टमेटिक तरीके से इन्वेस्टमेंट नहीं करते। इसका मतलब आपको क्या करना है, स्टार्ट इन्वेस्टिंग विद डिसिप्लिन। एक डिसिप्लिन मेंटेन करें। और वो डिसिप्लिन क्या कहता है, आप हर महीने पर मंथ इनकम का 10 से 20 परसेंट इन्वेस्ट करें। ये तो बात रही डिसिप्लिन की। ठीक यही बात एक एक्स्ट्रा इनकम जो कैपिटल के रूप में आपके पास आ जाती है उसको भी आप इन्वेस्ट करें, उसको ऐसी चीज़ों पर वेस्ट ना करें जिससे भविष्य में मिलने वाला आपको आउटपुट कुछ नहीं होने वाला। इसके अलावा मेक प्रॉपर financial planning. और financial planning का मतलब क्या है, आपके एजुकेशन से रिलेटेड अगर आप पढ़ रहे हैं तो, आपके बिजनेस की ग्रोथ से रिलेटेड अगर आप बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहते हैं, अगर आप जॉब कर रहे हैं तो भविष्य में आप क्या कर सकते हैं उससे रिलेटेड प्लानिंग। आपको जो इनकम रिसीव हो रही है उसको कितना कितना परसेंट किस किस डिपार्टमेंट में डिवाइड करना है। जैसे आपको फैमिली के लिए कितना पैसा निकालना है, आपको पर्सनल एक्सपेंसेस के लिए कितना पैसा निकालना है, आपको कितना पैसा इन्वेस्ट करना है। मैंने एक बहुत अच्छा वीडियो बनाया था सुधीर, विनोद और लल्लन सिंह के ऊपर कि वो तीन दोस्त हैं और वो कैसे अपने पैसे को इन्वेस्ट करते हैं, उसको आप जरूर देखें। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात है, नेवर बाय फ्लैशी प्रोडक्ट्स। आपको क्या करना है, डेप्रिशिएटिंग एसेट्स नहीं खरीदनी, हमेशा आपको एप्रिशिएटिंग एसेट्स खरीदनी है। अब डेप्रिशिएटिंग एसेट्स और एप्रिशिएटिंग एसेट्स में क्या डिफरेंस है? डेप्रिशिएटिंग एसेट्स वो होती हैं जिनकी भविष्य में वैल्यू घटने वाली है और उससे मिलने वाला कोई आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट नहीं होने वाला सिवाय एक लग्जरी की फीलिंग के। तो डेप्रिशिएटिंग एसेट्स को कभी ना खरीदें। डेप्रिशिएटिंग एसेट्स का मतलब है हर वो एसेट जिसकी वैल्यू घटती जाएगी और एक समय पर उसकी वैल्यू निल या स्क्रैप रह जाएगी। जैसे buying a luxury car is a part of depreciating asset. या आपने अगर कोई ऐसा लोन ले लिया जिससे आपने अपनी कंज्यूमर नीड्स को पूरा कर लिया, या आपने पिकनिक ट्रिप के लिए कोई लोन ले लिया, तो मतलब आप ऐसी प्रॉब्लम्स में फंस जाते हैं जहां पर आप डेप्रिशिएटिंग एसेट्स खरीद लेते हैं या तो या कंजम्पशन के लिए लोन ले लेते हैं, जो सबसे खतरनाक होता है at the age of thirty. Next important बात, एट द एज ऑफ 40 यहां पर क्या प्रॉब्लम होती है, burden of loans. At the age of 40 ना हम लोग डिसीजन मेकिंग पावर पर आ जाते हैं या हम लोग इतने मैच्योर हो जाते हैं कि हम बड़े बड़े डिसीजंस ले सकें। ऐसे में हम लोन ले लेते हैं। अब लोन भी दो तरह का होता है, एक वो लोन जो आपको भविष्य में ग्रोथ की ओर ले जाएगा और एक वो लोन जो भविष्य में आपके लिए एक तरह से खर्चा होगा। इसका मतलब आपको अगर कोई भी लोन लेना है तो सबसे पहले तो कोशिश करें कि लोन को अवॉइड करें। अगर आप लोन को अवॉइड नहीं करना कर पा रहे हैं या करना चाहते हैं तो ये देखिए कि क्या उससे आपकी प्रोडक्टिविटी या आपकी इनकम बढ़ती है और भविष्य में उसकी वैल्यू बढ़ती है, तो, तो वो लोन लेना सही है। नेक्स्ट जो मिस्टेक है ना एट द एज ऑफ 40, वो क्या होता है, हमारे मन में कभी ये थॉट ही नहीं आता है कि हमारी कभी डेथ भी हो सकती है। क्यों? क्योंकि लाइफ की एक पॉजिटिव एनर्जी होती है, आप हमेशा लाइफ में आगे बढ़ रहे होते हैं। ऐसे में आप कभी भी अपनी विल नहीं लिखते हैं, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपको हमेशा अपनी एक रजिस्टर्ड विल तैयार करनी है एट द एज ऑफ 40। साथ ही साथ आपको अपॉइंट करने हैं अपने नॉमिनी। फ्रेंड्स, आज आपके साथ जितने भी परिवार के सदस्य हैं, रिश्तेदार हैं, वो सब एक पॉजिटिव थॉट के साथ आपसे जुड़े हुए हैं। लेकिन अगर आपकी डेथ हो जाती है ना और आपके पीछे अपार संपत्ति है तो उसको लेकर बहुत बड़े विवाद पैदा हो सकते हैं। इसीलिए बहुत ज़रूरी है नॉमिनी अपॉइंट करना। मैंने देखा पेंडेमिक जैसे टाइम में ना बहुत सारे लोगों की इंस्टेंट डेथ हो गई, उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि हमारे साथ ऐसा हो सकता है, जिसकी वजह से उनके बैंक अकाउंट्स में उनके नॉमिनी नहीं थे। नॉमिनी ना होने की वजह से वो फंड बैंक के पास रिजर्व रह गया। आज उनकी फैमिली को उस फंड को लेने में बहुत अधिक एफर्ट करने पड़ रहे हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी विल होनी चाहिए प्रॉपर और आप अपने नॉमिनी को अपॉइंट करें। कई केसेस में ज़रूरी नहीं कि पेंडेमिक की वजह से इंस्टेंट डेथ हो जाती है। अभी एक बहुत अच्छा सिंगर के के, जिसकी स्टेज परफॉर्मेंस के बाद इंस्टेंट डेथ हो गई। और एक बहुत बड़ी दुखद घटना एक सिंगर के साथ और घटी है, और वो कौन है? सिद्धू मूसेवाला, जिनकी 28 वर्ष की उम्र में गोली मारकर हत्या कर दी गई। तो फ्रेंड्स, कहते हैं ना कि 40 साल 50 साल पे हमारी एक्सपेक्टेशन होती है हम 70-80 साल जिएंगे। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी वर्तमान एज कितनी है, फर्क इस बात से पड़ता है कि आप अपनी फ्यूचर की प्लानिंग कैसे करते हैं या अपने सारे सिस्टम को कैसे मेंटेन करते हैं ताकि आपके बाद भी आपके लोगों को किसी तरह की कोई परेशानी ना हो। इसीलिए अपने विल ज़रूर बनाएं, अपने नॉमिनी को ज़रूर अपॉइंट करें। एट द एज ऑफ 50 कई बार हमसे एक मिस्टेक हो जाती है, वो है dipping into the retirement saving. क्या करते हैं कि जो उसकी रिटायरमेंट की सेविंग उन्होंने पूरी लाइफ में बचा बचा के की है, उसको हम लैक कर जाते हैं, उसको हम लूज़ कर जाते हैं। अब लूज़ कैसे कर जाते हैं? मान लीजिए फैमिली में कोई बड़ा कोई फंक्शन है, कोई शादी करनी है, तो लगता है कोई बात नहीं, उसको हम वहाँ यूज़ कर लेते हैं। या बच्चों को कोई फर्दर एजुकेशन के लिए स्टडी करने के लिए बाहर जाना है तो वो यूज़ कर लेते हैं। या उनको लगता है चलो बेटे को एक बिजनेस एस्टेब्लिश कराना है तो वहाँ पर वो पैसे को यूज़ कर लेते हैं। ध्यान रखिए, ये बुरी बात नहीं है, लेकिन फिर भी आपको कुछ ना कुछ ऐसा मैनेज जरूर करना है कि आपके पास रिटायरमेंट पर आपके पास इतना पैसा हो जो आपकी लाइफ को आसानी से सर्वाइवल तक ले जा सके, ताकि आपको किसी के सामने हाथ ना फैलाना पड़े। साथ ही साथ प्लान एज पर इन्फ्लेशन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। लोग सेविंग तो करते हैं, पर सेविंग की जो करना शुरू करते हैं ना, उनको लगता है कि भविष्य में इसकी वैल्यू इतनी हो जाएगी, पर उतने वर्षों बाद उस अमाउंट की वैल्यू कम हो जाएगी। जैसे मान लीजिए अगर मैं आपसे कहता हूं कि आज आप पचास हज़ार रुपये महीना बचाएं, तो आज से पचास साल बाद आपके पास इतनी वैल्यू होगी। लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो आज जो वैल्यू पचास हज़ार की है ना, आज से दस साल, बीस साल, पचास साल बाद कितने पैसे की इतनी वैल्यू होगी। ठीक वैसे ही जैसे कहा जाता था कि मेरे पिताजी की जो इनकम थी वो उस समय पर छः सौ रुपये थी और आज वही सैलरी जो इक्विवेलेंट है वो पच्चीस हज़ार की है। आपको ये पता होना चाहिए कि इकोनॉमी का इन्फ्लेशन रेट क्या चल रहा है। मान लीजिए छः परसेंट सात परसेंट का इन्फ्लेशन रेट है, तो आपका जो पैसा है ना वो इससे ज़्यादा ग्रो होना चाहिए और इन्वेस्टमेंट भी इस हिसाब से होनी चाहिए कि उस इन्फ्लेशन पर आप आसानी से सर्वाइव कर सकें। साथ में क्रिएट अ पैसिव इनकम, आपको शुरुआत से ही ना अपनी पैसिव इनकम क्रिएट करने पर फोकस करना चाहिए, क्योंकि पैसिव इनकम एक ऐसी इनकम है जो आपके काम किए बिना भी आपको आती रहेगी, जैसे रेंट, जैसे इंटरेस्ट, जैसे एफडी पर मिलने वाला ब्याज, या इस तरह की इनकम जहां पर आपको काम ना करना पड़े। मतलब आपके द्वारा प्रतिनिधि जो आपने अपॉइंट किए हैं वो इनकम कमाए या आपका पैसा आपके लिए पैसा कमाए। यदि आप ऐसा सिस्टम बना लेते हैं तो आप कभी भी रिटायरमेंट पर किसी पर आश्रित नहीं रहेंगे। इसीलिए आपने जो फाइनेंशियल मिस्टेक 20, 30, 40, 50 की एज पर की है, या बहुत सारे लोग जो ये मिस्टेक करते हैं, अगर आप इन बातों को समझ लें तो आपका जीवन आजीवन, जब तक आप जीवित रहेंगे, सुखमय जीवन रहेगा। वरना आप भी वही प्रॉब्लम्स का सामना करेंगे जो अच्छी इनकम कमाने के बावजूद भी बहुत सारे लोग लाइफ में फेस करते हैं। वो कहते हैं ना कि जिस उम्र पर मैं सब कुछ कर सकता था उस उम्र पर मुझे पता ही नहीं था कि करना क्या है, और जिस उम्र पर मैं सब कुछ जानता था कि क्या करना चाहिए था उस उम्र पर मैं उस अवस्था में आ गया जहां मैं कुछ नहीं कर सकता। इसीलिए 20 वर्ष से लेकर 50 वर्ष के बीच के जितने भी ये प्रश्न हैं इनका जवाब आपको पता होना बहुत ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स, यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।